ब्रेन बस्ट में हर शोकरवार की तरह आज भी आपका स्वागत किया जाता देखिए जो प्रोग्राम हम करते हैं कोशिश हमारी यह होती है कि लेटेस्ट टॉपिक्स आपके साथ डिस्किस किये जाएं और आप उसमें पार्टिस्पेट कर सकते हैं जब हमारे दूसरे गेस्ट आते हैं तो वो गेस्ट बहुत इंपोर्टन्ट होते हैं कई TV चैनल के ओपर जाके ये अपने प्रोग्राम करते हैं और दुनिया इनको देखती है आप इनको देखते होगे जरूर हर जगा पहंदोस्तान में कई चैनल के ओपर तो आज के प्रोग्राम में भी अगर आप चाहें सो डूरिंग प्रोग्राम जब मैं कहूंगा पंद्रह बीस मिन के बाद तो आप अपने क्वेश्चिन बही सकते हैं जिसको भी आपने पूछना हो या जनरल क्वेश्चिन पूछने हो तो उसके हम कोशिश करेंगे आपको जवाब देने के टैग टीवी का ये प्रोग्राम जो है ब्रेन बर्स्ट विज डॉक्टर शारदा पिछले दस साल से आपकी सेवा में हाज़र है और लगातार हम इस प्रोग्राम को कोशिश ये कर रहे हैं कि बेतर से बेतर बनाया जाए ताकि आप लोग इसमें पार्टिस्प्रेट कर सकें देखिए पहले ये प्रोग्राम लाइब नहीं होता था जबसे हमने लाइब किया तब से हमने ये कोशिश किया कि आपके कोशिश जो हैं उनका आपके जो स्वाल हैं उनका ज्वाब भी दे सकें आज बहुत इंपॉर्टन्ट है क्योंकि हिंदोस्तान में एक नए किसम की के अजरात में और हमाचल में तो जब एलेक्शन आते हैं तो कोई ना कोई किसी किसम के मुद्धे हमारे सामरे आ जाते हैं लेकिन जिन मुद्धों में गार्ड्स को इन्वाल किया जाए वो मैं समझता हूं कि शायद मेरी समझ के बाहर है कि पॉलिटीशन को उस मुद्धों को आगे लेके नहीं आना चाहिए खास करके अब यह कहा जा रहा है कि मुद्धन गंजी के फोटो के साथ आप देवी देवत्ताओं की फोटो भी लगा लें अब जाते हिंदो स्थान सेकूलर स्टेट है, हिंदो स्थान में बहुत धर्म है कल को लोग कहेंगे हैं जि कि हमारा 786 भी लगाओ, लोग कहेंगे बहुत की भी फोटो लगाओ, बहुत कहेंगे जी हमारे गुरुव की फोटो लगाओ, जी एक MP हैं कांगरेस की उन्होंना तो यहाँ तक क्या दिया कि नहीं जी इसके उपर हम डेट कर की फोटो लगाओ, तो मेरा ख्याल है कि इस किसम कि अगर फोटों लगनी शुरू हो जाए हिंदोस्तान की करंसी के ओपर तो कम से कम सैकड़ों डिफरेंट डिफरेंट जो वहां पर सेक्ट्स हैं उनके जो मानने वाले हैं उनकी फोटों लगानी पढ़ेंगी गौवर्मेंटों को सो एक तो ये बात है इसके लिए आज मिश्रा जी से खास बात करेंगे क्योंकि वो बिजनस स्ट्रेटिजिस्ट हैं और प्लिटिकल स्ट्रेटिजिस्ट भी हैं और शबनम जी जह हैं वो लोगों के बीच में रहती हैं और उनसे पूछेंगे भी लोग क्या कहते हैं और दूसरा जो हमारा आज का सुवाल है बहुत नहीं मिला लेते हैं मैं यह समझता हूँ कि इस किसम की स्टेट्मेंट बाइद इवेरी रेजनेबल जी क्योंकि आज के दुमाने में आप ऐसा यह कहो कि हम आपका एक हिसा नेक्स कर लेंगे एग्जेंपल चाहे इस बंगाल की हो दोस वार डिफरेंट सर्कमस्टांसिस आज पाकिस्तान के बाद 100 to 60 to 170 न्यूकलिएर्स हैं और हिंदुस्तान के पास 130 के क्रीब हैं सिच्टुएशन बहुत बदल चुकी हुई है तो लड़ाई जो जितना है वो तो है लेकिन आप यह को हो कि हम वहां पै उसको अनेक्स कर देंगे अपने साम मिला लेंगे यह थो पैदा हो रहे हैं कि दुबारा वहां पर मिलिटरी की डिक्टेरिशिप आ सकती है क्योंकि जब मिलिटरी के साथ डिरेक्ट कन्फरिंटेशन शुरू हो जाए किसी लीडर की जैसे कि इमरान खान ने आजकल शुरू की हुई है तो देन चांसीदार या तो वो जेल में जाएगा या आर्मी जो है वो फिर कंट्री को टेक ओवर करेगी इन शुरू के साथ आपको फिर बता दें कि टैग टीवी के उपर आप जब भी चाहें पंद्रा मिनट के बाद आपने क्वेस्चन जो है वो लिख सकते हैं हमारे प्रोडूसर साथ हमारे टीवी के उपर उनको डाल देंगे और हां कोशिश करेंगे आपको आंसर जो है उसी वक्त दें सबसे पहले आपको मिलाते हैं जानी पहचानी हस्ती लड़कियों की लड़कियों में एक बहुत जबर्दस्ट काम करने वाली रानी जहांसी के खिताब को हासर करने वाली शबनम खान शबनम जी आपका स्वागता है जी और उसके बाद आप भारत टीवी जी टीवी और डिफेंट डिफेंट टीवी चैनलों गोपर आप एके मिश्रा जी की वो जिसको कहते हैं ना खड़कती हुई आवाज जी वो आप सुनते हो और जो है जब यह बोलते हैं तो बाकी जो है इनकी मैंने देखा है इनके प्रोग्राम में बाकी कोई इंटर्फिय करने की कोशिश ही नहीं करता क्योंको अगर वो करेंगे भी तो यह अपनी वाज से उसको नीचे कर देंगे तो मिश्रा साब आपका भी स्वागत है तेंक यू रच सबसे पहले मिश्रा साब आप से यह और हमारे दोस्तान में कितने سیک्ट हैं कितने रिलीजन हैं यह वो सारे भी अपना अपना आकल को दावा कर सकते हैं आप क्या सोचते हो कि इसके पीशे अकलमनी क्या है केज़री वा जैसे आदमी को यह बात करने की आ आई आई टी वो अपना I.I.T. का आदमी है यह पढ इन्टेलेक्ट्टॉल टॉपिक है। बारत में नेता लोग अगर कुछ बोनें तो उसके पीषे नेतागिरी होती है। आप के जरी बास ते अगर खुद पूछ लिया जाए कि यह चीज किया जाए या न किया जाए। पांच बेनिफिट और पांच लासेज बताईए। इंटेलेक्शुलिटी तर्ग के बेस पे तो नहीं बता पाएंगे उनको शौरत जूपनी होती है तो इसको बीजेपी कॉंग्रेस और ये मत करिए हम देखेंगे कि इसको इंडिया में इंप्लीमेंट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए शुरुआत करने के पहले मैं आपको बताओं 2011 का एक कोईनेज एक्ट है भारत की मैं बात कर रहा हूँ तो अपने तेश में जैसे 2002 में महावीर इसाब से हम नहीं कर सकते हैं क्योंकि एक सेट्वर कंट्री है ठीक है ये सम्मिधान की बात हो गई अब जब जब सम्रिद्धी रही है शांती रही है तो सिकों पे किसी ने किसी तरीके से धर्म या धर्म प्रतीक अंकित रहे हैं हम अपने भारत की बात करें तो जो हमारा अशोक का इस्तंभ है वो भी तो धंब चक्र है नीचे जो लिखा गया है सत्य में हो जैते वो मुंड को पनिशत से लिया गया है की सत्य की ही जीत होती है दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट गतना मैं आपको बताता हूं अमेरिका ने 1956 में अपने करेंसी नोट पे लिखा इन गॉर्ड वी ट्रस्ट उसके पहले होता था वन एमंग मेनी कुछ इसी तरीके का होता था उन्हों उसको रिप्लेस किया तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताओं भारत में सेर साह सूरी ने सिक्के चलाए चारो खलीफाओं के उस पे नाम और प्रतीक चिन्न थे अकबर ने ये ध्यान से सुनिएगा अकबर ने राम सिया मुद्रा चलाई थी टोडर मलक के कहन बाकी है आज की डेट में एक सोने का है और दो चादी का बचा हुआ है इसके साथ अगर मैं इतिहास आपको पताओं गुप्त काल में आप देखिए तो गुप्तों के यहां तो महालक्ष्मी और इन सब की तस्वीरे होती थी बिहार में जब ये शोडस महाजनपत बगरा का अगर आपने सिक्कों के उपर जिन राजाओं ने ये सब चीजे धर्म से रिलेटेद प्रतीक लिखे हुए है तो उस वक्त प्रोस्परेटी बहुत रही है पीस बहुत रहा है फॉर एक्जामपिल हुमायू और बाबर ने कोई धर्म प्रतीक के सिक्के नहीं चलाया दोनों जिन्दगी भर लड़ते रहे और हुमायू तो दस साल के लिए भाग भी गया था सेरसा सुरी ने बगा दिया था अकबर ने ये चलाया तो मुगलों में सबसे ज़्यादा ग्लोरियस जो रहा प्रोस्परेटी वगर रही वो लगभग अकबर के टाइम पे रही हलांकि वो सबसे बड़ी पॉइंट जो मैंने नोट किया वो ये था कि जब भी धर्म प्रतीकों का वो किसी भी कल्चर में रहा हो मुस्लिम में रहा हो अरबों का भी अपना इतिहास है दिरम जो उनकी करेंसी है उसकी इटिमोलाजी देखेंगे तो कहीं न कहीं वो संस्रित के धर्म या आप ब्रंस धर्म से वो दिरम बन करके निकलता है तो आज की डेट में देखिए दिरम कितना प्रोस्परस एरिया है भारत में जब जब सिक्कों पर या करेंसी पर किसी देवी देवताओं के प्रतीक चिन रहे हैं प्रोस्पर्टी और शांती अपने चरम पे रही है अमेरिका का नेटिस्ट एक्जाम पे लीजिए 1956 में जब इन्हों ने लिखा अपना मोटो एडॉप्ट किया नया इन गॉड वी ट्रस्ट उसके पाले जस्ट वर्ड वार खतम हुआ था अमेरिका कोई डिकलेर्ड वो नहीं था बिग बॉस पूरी दुनिया का नहीं था अमेरिका आज की डेट में बिग बॉस है दुनिया का वो है केवल पैसे के कारण रूपए के कारण 1956 के पाद जब पूरी ग्लोबल एकोनोमी री सेटल हो रही थी और इन्होंने जैसे ही ये चीज़ एडॉप्ट की उनका डॉलर देखिये पूरी दुनिया में च्छा गया है एकोनोमी के दम पे उन्होंने मिलिट्री बनाई साइन्स एंड टेक्नोलाजी में प्रगति की और पैसे और एकोनोमी के दम पे ही वो राज कर रहे हैं अगर अमेरिक्या की एकोनोमी कंगाल हो जाए तो सोभिय संग की तरह उसको 26 स्टेट में टूटने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा अब दूसरा इसको चाहें केजरी वाल बोले मैंने बोला भारत में पहले भी चला है महावीर जैन के उपर प्रतिकात्मक्त सिक्के निकले हैं उनके सम्मान में गुरु गरंद साहब के 300 साल पूरे होने पे निकले हैं और 2011 में हाई कोर्ट में बोले मुझलिम ने खेल किया था तो वो मना कर दिया गया था मेरे कहने का मतलब अगर हमारा रास्ति चिन्द हमा और मुझे अभी मैंने अकबर का एक्जामपिल दिया जब बहुत ज्यादा टर्मॉयल था तो राजा टोडरमन ने ये सला दिया कि राम सिया जो है आप सिक्का चलाईए उससे प्रॉस्पर्टी और पीस आएगा और ये डाकुमेंटेड है मैं प्रूफ के साथ ये बोल सकत किया गया है तो वहां पर इस्टेबिलिटी ये सब चीजे बहुत रही है आज की डेट में भी ये करना कोई बुराई नहीं है एक अगर जंगल कंसेसस बने सारे लोग अगर तयार है तो यहां के अपने देश के जितने भी धरम है तीन चार उनसे रिलेटेड चापना जो है कोई बुरी चीज नहीं है दूसरी इंपॉर्टेंट चीज इसका अगर नोटों पे आपने ये चीज चाप दिया तो एक बड़ा इसका एकॉनॉमिकल बेनिफिट होगा अगर गॉड गॉड़ेस वगर की तस्वीरे है न तो नोट की जो सेल्फ लाइफ होती है या लाइफ एक मिश्णा जी ये जो आपकी ये जो आपकी आर्गूमेंट है इससे तो ये हो गया कि बलैक मिल बहुत बड़ जाएगी लोग नोटों को सुभाल के रख लेंगे और एकॉनुमी के बीच में से जो नोटों वो बाहर हो जाएंगे वो मुझे जचा नहीं इतना पर एड़ आप से मैं करूंगा क्वेश्चन अब मैं जरा शबन जुझी को एक मिट ले लूँ और उनका जरा इसके उपर जो है थोड़ा सा जाने की वो क्या सोईती है जोग साब किसी भी सिक्के पर या रुपे पर नोट पर भगवान की कोई भी फोटो लगाई जाए उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन हमारे देश में तो हर चीज का इशू बनेगा फिर अब मुसल्मान कहेंगे कि अल्ला हुआ अकबर लिखी है उसके उपर प्रॉब्लम लक्ष्मी और गडेश जी की नहीं है प्रॉब्लम भारत की जनता की है कि हर चीज को तो मुसल्मान इस तरह से लेता है कि मेरे खिलाफ आ गया सब कुछ तो जब नोट पे लक्ष्मी और गडेश जी चप जाएंगे उनको तो सबसे ज़्यादा दिक्कत होने वाली है पॉलिटिकल पार्टी इसको अब किसने मुद्दा उठाया बात ये भी नहीं मैं तो कुछ नहीं बोल रही हूँ कोई दूसरी पार्टी भी अगर बगवान की बास करती और करती जेखिए कि लख्ष्मी घड़ेश जी की अ कि फोटो होनी चाहिए तो हम तो बहुत खुश होंगे मेरे टाइप आले मुसलिम भी बहुत खुश होंगे लेकिन एक वर्ग जो सिर्फ यही चाहता है कि किसी ना किसी तरह से लड़ाई होती रहे, किसी ना किसी तरीके का कोई ना कोई जगड़ा बना रहे हिंदू-मुस्लिम का, तो वो वर्ग तो पूरा सड़कों पर उतराएगा, कि पिर अल्ला हुआ अकबर ज़रूर लिखा जाना चाहि लक्षमी गड़ेजी चाहे आप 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 तो हमें किसी जगड़े में नहीं फसला है, अगर सरकार चाहेगी, सरकार की इच्छा शक्ती मजबूत होगी, तो वह अपने सारे पैनल से बात करके चापे, कोई दिक्कत नी है, फिर सरकार मजबूत है, विपक्षी भी कितना वी विरोध करें, कोई डरने की जुरत नी है, पर मेरा मानना है कि यह जो लॉजिक मिश्रा जी दे रहे है, मिश्रा भाइसर, कि लोग समाल के नोट खर्च करेंगे, बल्कि भगवान की अगर पोटो होगी, तो ज्यादा आदान प मिश्रा जी कि को कहना चाहते है, मेरे कहने का मक्लाव है, नोटों की मिस हैंडलिंग, जैसे कुछ लिख देना, उलटा सिधा लिख देना और विए यह पीन, और लिखना गी है, जिसको सुनम बेवफा लिखना है, जिसको उसपर अईलव यू लिख के चोड़ना है, जिसको उस पर कुछ और कुछ भी लिखना है, वो लिखने वाली कैटेगरी एक ताम अलग है, उसे भग्वान की फुर्टेगरी है, रावदीची की फुर्टामनी या उसको उपरी ही चलेंगे, नोट का व्योहार लेंदेन लगा रहेगा, मिस हैंडिलिंग नहीं होगी, इधर से पड़ी हुई है, मैं महसूस करता हूँ कि अगर करंसी इस तरीके से होल्ड अप होनी शुरू हो जाए, तो जो करंसी मार्केट में से बाहर अंदर बंद हो जाएगी, उस से डेफिनिटली जीडीपी के उपर बहुत फर्ग पड़ता है, यही तो यही तो बात आप कह रहे ह कि बगवान के से लिफ़ोगन के से लिफ़ोगन के सारे का दो इस फारे कर दोड़नों शुरू कर दूँगा, वही भी आदमी तरह नहीं की दस लाख रुपए उसको मिले हुए उसके जाए रिफ़ा है यह जी शुबनम जी अ शाथसो च्छेएशी नंबर वाला नोड मुस सा इतराज है आपने सिर्फ मुस्लमनों की बात की वो चाहेंगे कि हमारा अल्ला हूँ मैं उन से भी कट्टर मांता हूँ सरदार कहेंगे कि हमारे गुर्यों की फोटो चापो जी बौधी कहेंगे हमारे बौधीयों की फोटो चापे क्रिश्चिंस कहेंगे क्रिश्चिंस कहें तो मेरा मतलब ये तो एक बहुत बड़ा हम वो वो पतारा खोलने जा रहे हैं जिसमें सिर्फ मुझे सांप ही सांप नदर आ रहे हैं मुझे उसमें से कोई फूल नदर नहीं आ रहा है और केजरिवाल जी को डॉक्साब इसमें भगवान में आस्था की वज़े से नहीं बोल रहे हूँ वो सिर्फ पॉलिटिकली बोल रहे हैं ताकि भारतिय जन्ता पार्टी को वो फसा सके अपनी राजनीति में तो ये राजनीतिक मुद्दा है इसका आस्था से जगवान कोई ये मैं मानता हूं कि ये उनका पॉलिटिकल इस्टंट है कोई वो मैं तो मोलता हूं कि भाई लक्ष्मी गड़ेस की जगा दिल्ली के स्कूल उनके है हर स्कूलों के धरवाजे पे एक गड़ेस जी की मूर्ती रखवादें और हर लोग उसको फूल चणवाया करें मैंने बो पुराने जमाने वाले जनता नहीं अब पुराने जमाने वाले लोग नहीं एक रखवाद की खुल दॉब यहां पर बोलना जानता है अब हर वैक्ति अपनी जो भी बात कहनी होती है सोशल मीडिया बड़ा मात्य में तो एक हंगामा बरपा हो जाएगा अगर हमने इस तरीक की चीजों की तरफ रुजान किया तो मुझे लगता है कि आजनी थी में आफसकर जो अभी करेंसी है वारी वह बहुत अच्छी है मैं बोलता हूँ तीन सौ था जब प्रकास पर सुछा था तो कोई और ये करेंसी नोट ये डेवलप किये थे भारा सरकार ने लॉंच किये थे मिश्रय असाँ थे कि वह let来ती वहुआ स्पेशल किärke आ आप दॏ निटेस के आप पर da दे यहां भी निकलते हैं वह तो ह़ा है उस न दी 머ै जगा सब्सक्राइब उससे बबाले हो जही है, मुष्रा है process की history यह बबाती यह कि जिन जिन Screenशी पर उनकी लेजलрах की वो बुनाना दो वो बुनाना'sना dream, यहां जो Christianity से ज्यादा हो जो वहां पर claim कर सके हिंदोस्तान is a multi religious country it is not देखिए 140 crore में सिर्फ 80 crore दिया है नहीं दूख बाकी तो सब लाग गया ना तो वो वो लुए हैं आप जो मर्जी कहते हो आपके कहने से क्या हो जैने में बाद्लियमेंड में अपने बना इक मिट को गुद्ध को हमारी पूजा पद्धी रखाती रख बद्धी रख सेम है अरे अरे आप जो मिधी कहते हैं वो नहीं न मांते पार्जित की बात नहीं है आप यह समझे जा को तब यह मैं ने यहां निए उनको छोड़िए मैं हिंदोस्तान के पार्लियमेंट की बात कर रहा हूं हिंदोस्तान की पार्डियमेंट में ये कनून पास हो चुका हुआ है कि एक सिख जो है वो अपने हसाब से रिलिजिल सेरिमनी शादियें कर सकते हैं हैं जी इंस्टेट अफ साथ फेरे चार फेरे तो ये एक सुनिये एंड तक हमारे जैनियों के साथ ही रिलेशन रहे हैं वो उनको ये कैदो कि तुम हिंदू को कहते हैं आप क्या बात करते हो हम तो सिर्फ महाविर और अपने एक और उनके गुरू थे उनके उनके हैं मैं तोड़ा मांते हैं भाति धर्मों की महांता क्या है मैं बता दूं जो हम सब को जोड़ के लखती है इससलिए बुद्ध हिंदू सिख जैन का किसी ने जोड़ कोहते हैं कि बुराइए नहीं करते हैं उनको नहीं करते हैं कल्यान हो हमारे किसी हमारे कुझा पत्ति से हम एक दूसरे की टांग नहीं खीचते हैं मिश्राजाब मिश्राजाब पादमी आप इतने टीवियों पर जाते हैं इतना कुछ करते हैं आज के जमाने में हिंदोस्तान में धर्म जो है वो तो एक दूसरे एक दूसरे का लड़ रहे हैं आप कौन सी बाल कर रहे हैं पिछड़े वंचित शोषित हैं उनको आप घोड़ी पहनी चड़ने देते उनको आप मूच नहीं रिखने देते उनकी आप शादी में कोई गाजा बाजा बजा ले तो नहीं बजाने देते तो ये सब तो उनके ओपर अत्या चार बरसों से होता ही आ रहा है ये शोशल सी इतियास बदलते हैं इतियास बदलते हैं नए इतियास बनते हैं मिश्रा जी तो उस गौरव शाली चार को वापस ले आई रेदर्में की ट्लेम करते रहें कि हमें किसी ने ऐसे बोला योगता पेटा करिए तो योगता से होता है मिश्रा जी माफ करना आप 21st century की बात नहीं कर रहें आप बात करें 20 century के भी पीछे के आप ये कर लो कोई कर सकता है ये लगू कि हाँ भी मैं ही जो है मेरा धर्मी जो है वो सब कुछ होगा ऐसे नहीं होगा ऐसे नहीं होगा पीछे की century के जितने मुद्धे है अलगसा मस्जिद का विवारास तक नहीं सुल जा है कौन सी century का है मुझे बताइए नहीं अरब और फिलिस्तीन और अरब में जगडा कौन सी century का है प्रोटेस्टेंट और ये प्रोटेस्टेंट और रिष्टियन में जितनी लडाईया होती है कौन सी century से तफिरिया एक मिनुट देखे वो जो लड़ाई जगडे है ना वर लिजिजिए लड़ाई जगडे बहु खब कभी खतम नी होने religious लड़ाई जगड़े, emotional लड़ाई जगड़े होते हैं, वो कभी खतम नहीं होते हैं, आप मुझे पताईए, नहीं मैं अच्छा, मैं शेर्पनाजी से पूछता हूं, क्या सुनी शिया कभी भी, सबसे बड़े वो अपने आपको दुश्मन समझते हैं, हलांके God उनका एक है, सबसे बड़े वो अपने आपको एक दूसरे के दुश्मन समझते हैं, मतलब सुनी यह मिसूस करते हैं, कि हमने शिया को खतम कर देना है, हलांके वो 20% हैं दुनिया में, 80% सुनी हैं, लेकिन यह जो जगड़े हैं यह नहीं खतम होने हैं, यह जगड़ों को हम उसके साथ न लेके जाएं, आप बताएए शम्रम जी, यह जो सुनी शिया के जवड़े हैं, इन्होंने प्रोटेस्टेंट एंड क्रिश्यनिटी में तो कम से कम, 1400 डिफरेंट सेक्ट हैं, 1400 डिफरेंट सेक्ट हैं, और हमारे यहां पर जितने डेरे बने हुए हैं, डेरे जो बने हुए ह उन्होंने क्या किया, उन्होंने धर्म के नाम पर अपने आपको आगे लाके अपनी लाइफ को एक लगजूरियस बनाने के लिए उन्होंने डेरे बना दिया, हिंदोस्तान में आप हैरान होगे कि 16,000 से ज्यादा डेरे हैं, 16,000 से ज्यादा गुरू हैं, बने हुए हाज ज जब पिछडों की दलितों की वोट की बात आती है, जब उनका सपोर्ट लेना होता है, तो सब लोग उन लोगों को बोलते हैं कि यह तो हमारी कमिनिटी के है, यह तो हिंदू भाई ही है, इनको तो हिंदू कम्यूनिटी में ही काउंट करिये, और जब वो बिचारा कहीं मूच जब वो बिचारा गोडी पे अपनी परात लेकि निकलने लगे तो फिर वो दलित हो जाता है फिर वो शोशित वंचित पिछड़ावा वेक्ति हो जाता है उसको अधिकारी नहीं देते तो यह लडाई तो यह है आप सब को हिंदू भी बताते और आप सब को हिंदू मानने को आप भी तैयार नहीं होते हैं यह भी तो प्रॉब्लम है ना अभी नोट पे लक्षमी गनेश जी की जैसे ही बात चली है मुसल्मान कहरे हमारा वाला नोट शापो गौतम बुझ जी लगाओ हर वेक्ति अपनी तरह से लेकर आ रहा है तो आप इसको इस जगड़े में मत फस अब मिशाइब पार्टी वाल शाप की फोटो लगा यह तो जगड़ा बढ़ने वाली बात है मेरा ख्याला कि जिस तरीके से भी अब देखिये गौर्वर्मेंट क्या डिसाइड करती है आने वाले तैज्बों करती है इस तरीके की राजनीति देश के आहित में चली जाए क कोई चीज ऐसी राजनीति नहीं करने चाहिए मिश्रा जी एक बात तो है कि केजरिवाल मतलों जितने ड्रामे करता है लेकिन वो कम से कम वो बीजेबी की जो फिलोस्फी है उसको पकड़के उसी को यूज कर रहा उनको उपर जी केजरिवाल की एक दिमक्ता तो मैं केजरिवाल ने बड़ी चालाकी से एक बड़ी होश्यारी से एक काम बहुत अच्छे तरीके से कर रहा है पता नहीं बीजेपी वाले अभी इसको पकड़ पाए हैं कि नहीं पकड़ पाए हैं पहले प्रणान मंतरी के कई चेहरे थे ममताब अनर जी के सियार नितिश कुमार अब ते केजरिवाल है दिली के मुक्यमंतरी यानि चोटे से प्रदेश के मुक्यमंतरी है जो भी स्टेग मी नहीं है इंडिया लेबल की टार्डेट उनके जो मुद्धे होंगे जो स्टेटमेंट होंगे वह प्राइम रिस्टर लेवेल के यानि वह अपने आपको प्राइ कि अपने आपको प्रोजेक्ट करो कि हम पूरे देश की खबर रखते हैं चिंदा रखते हैं और हम एक प्राइम कंडिडेट हैं साइलेंट वे में इस मैसेज को पबलिक के दिमाग में डाला जाए वो एक मिशन पे हैं लेकिन जिस हिसाब से यह अपना चेहरा बदलते हैं पबलिक इंके उपर बिलीब नहीं कर रही है देखे कभी जो आदमी राम मंदिर के खिलाफ खड़ा था और ऐसी धर्म बिरोधी बाते करने वाला आज भगवान ने उसको सब्गुती दे दी आज वो लक्ष्मी और कड़ेस की पूला करने लगा रजब की बात है वाई यह तो मतलब भाला करने लगा शब्नभी दुनिया बड़ी जल्दी बूल जाती है कि उसने क्या कहा था उसन लोग सब उस बात को छोड़िये इस पार्टी वाला दूसरी पार्टी में चला जाता है तब लोग भूल जाते है कि अभी कितनी गाली बगकर पर्धान मंतरी जी को आया है वो यह कोई दूसरा जो दूसरी पार्टी में जाता है कितना उनके नेता को बुरा बता कर आया है तो सारे लोग उसकी जिंदाबाद लगाने लगते हैं, यहां तो दो मिनिट का खेल है, दो मिनिट में ही सब लोग भूल जाते हैं, बात यह नहीं है, लक्षमी भगवान और गणेश भगवान सबको प्रिय है, फोटो पे लगाना, नोट पे लगाना कोई दिक्कत नहीं किसी कि भगवान वां के दर्मार की फोटो बननी चाहिए निशाद राज को किसी कॉयन पे आप डाहिए निशाद राज दिना भारत के संस्किती है और इंहां आपतर से बहां पर नाव की नाव पने हुए को एक यूज पहले हुआ जो चुका लेकिन मैं आपके मिश्रव हैस अब चीज़ बोल रही हूं, इत्रिहास क्या-क्या था वाली बात ही नहीं है, एड प्रिजेंट में हम जी रहे हैं, अभी हमें क्या चीज़ सुकून देगी, हमारे देश को किस चीज़ की जरूरत है, दुनिया में युद हो रहा है, रशिया और युक्रेन युद में हैं, और कोरोना से हम लोग जूच कर निकल रहे हैं, अभी कोरोना भी गया नहीं है, हम लोग फिर नए नए वेरियंट उसके आ रहे हैं, और आप और हम दूसरी चीज़ों में उल्जे रहें, इस ते अच्छा हमारा देश सशक्त कैसे होगा, और भविष्य में जो हमें जो खत्रे हैं, चाहे वो आर्थिक रूप से हमें खत्रा हो, चाहे वो हमें बीमारियों का खत्रा हो, हम उनसे कैसे उपर पाएंगे, हमें इस पर काम करना चाहिए, ना केजरिवाल जी को इस पर राजनीती करनी चाहिए, ना भारतिय जंता पार्टी को इस पर राजनीती करनी चाहिए, है चाहे वो बेहन जी मायवती जी हो चाहे वो अखिलेश भाईया हो इन लोगों ने जिस तरह से शोशर किया हम उस से कैसे निकाल कर देश की मुक्यदारह में लाएंगे हम सिर्फ इस पर काम करते हैं चाहिए बेस्टर लग टू यू टू यूर पारडी मिश्रा जी बात करते हैं कि यह जो ब्यान दिया है राइना सिंग्जी ने इसको आप कितना मैं सीदा स्वाल है इसको आप कितना इंटेलिजेंट मानते हैं कि हम तब तक नहीं बैठेंगे जब तक P.O.K. को हम आपस साथ नहीं मिला लेते हैं तेके डाट साब अभी जो भारत सरकार में जो भी मं देने से और इतना गंभीर बैयान अगर कोई देता है इसका मतलब है कि अंदर कुछ न कुछ लोग इसके लिए सीरियस हैं सरकार या मंती मंदल वगर अला कि ये चीजे इतनी आसान नहीं है आज की डेट में किसी भी एक सोवरेन कंट्री हाना कि जिस हम प्योकी की बात कर रहे हैं वो सोवरेन कंट्री नहीं है वो अकूपाइड और जबरजस्ती इलीगल तरीके से अकूपाइड एरिया है हम उसकी बात कर रहे है हाँ अभी देखिए वार के तरीके भी बहुत सारे बदल गए है भारत का हमेशा से मुद्दा रहा है, सरकार किसी की भी रही हो, कॉंग्रेस की रही हो, बीजेपी की रही हो, मिली जुली सरकार रही हो, P.O.K. के लिए हर सरकार ने यही बोला है, कि हमारा लक्ष है कि P.O.K. भारत का अभिन अंग है और हम इसको मिलाएंगे, तो नया कोई बयान नहीं दिया जो हमारा शुरू से ही है, सारी सरकारों का है बयान वही दिया है। इंटरनेशनल कूटनी और डिप्लोमेशी से कुछ इस तरीके से परसेप्शन बनवाया जाए, इकोनॉमिक प्रेशर अब जैसे देखिये रश्या बहुत सारे देश अलग हो गए क्योंकि एकोनॉमिक प्रेशर हुआ, बहुत सारे ऐसे डिप्लोमेटिक तरीके हो सकते हैं कि बिना वार के ही पाकिस्तान कुछ अपने आप इतना मजबूर हो जाए कि P.O.K. भी अलग हो जाए, बलूचिस्तान भी अलग हो जाए, बिसिंटिकेट हो जाए, फिर जो जिसमें मिलना चाहे, वो उसमें मिल जाए, तो डिफिनिटली P.O.K. वगर ये सब चीजे बारत में वहां तो अंदोलन भी हो रहे हैं मैं तो बोलता हूं वगर किवल वहीं की जनता अंदोलन करे और अच्छे तरीके से करे कि हमें भारत से मिलना है तो कब तक जो है वहां की गॉवर्मेंट रोप पाएगी नहीं रोप पाएगी कुछ न कुछ करके इसका सलूशन निकलेगा जी भाई इनको वारत के साथ मिलाएए तो मैं लगता है मुझ लगता है वार तो नहीं होगा लेकिन डिप्लोमेटिक इफर्ट चलते रहेंगे और रिजल्ब को कुछ भी आएगा उसी से आएगा इश्रा जी आपने आपने वैसे बहुत अच्छी बात किया मैं जरा शब्नम जी को इस में लाना चाहता हूं शब्नम जी देखिए बेसिकली क्या है कि इस वक्त जो मुस्लिम कंट्रीज हैं खासकर के अरब कंट्रीज जिसमें से हमें बहुत स्यादा इन्वेस्टमेंट आ रही है बिलियन्स में और आने वाले टाइम पर और मिननी है after all वो मुस्लिम कंट्रीज हैं मुस्लिम के वो हैड है साओधी रेबिया इस पोस्ट बीडी हैड आफ दी मुस्लिम कंट्रीज especially in the Arab countries तो मैं यह पूछना चाहता हूँ आपको being you are in the community कि यह जो आने वादा टाइम है हिंदोस्तान कोई भी step उठाए उसको यह चीजें consider करनी पड़ेंगी या नहीं कि हमारे relation जो है ultimately उनके साथ खराब हो सकते हैं और investment जो है वो आनी बंद हो सकती है पाकिस्तान के संबंद अगर मैं देखूं तो किसी के साथ भी अच्छे नहीं पाकिस्तान को कोई भी पसंद नहीं करता है लेकिन अगर अगर राजना सिंग जी कुछ ऐसी बात कह रहे है और इतनी एहम बात कह रहे है तो जरूर भारत में बड़े लेवल पर कुछ इस तरीके की चीज़ चल रही होगी जो नहीं एलेक्शन चल रहे हैं नहीं एक माफ करना एलेक्शन चल रहे हैं हमाचल में और गुजरात में उसके बाद यह स्क्रेमिन खत्म हो जागी हर चीज़ को इलेक्शन से नहीं जोड़ना चाहिए जो जो लीटर बात करेंगे जो लीटर बात करेंगे वो लेक्शन ही आज कर अगर पाकिस्तानी से भी पूछते हम क्योंकि बहुत सारे पाकिस्तानी से जैसे बात होती है अपर शादी हो गई हुए कई लडगिया मेरे रिलेटिव की लडगिया कई शादी होकर पाकिस्तान गई हुए तो हर को पाकिस्तानी भी चाहता है अरे हमें ले लो प्लीज, अरे हमें अपने साथ जोड लो प्लीज, कुछ करो, मैम कुछ करो, मतलब इतना उनका भारत के परती प्रेम है, लेकिन आप और हम जो तूरियां देखते हैं, वो पॉलिटिकल नेता हो नहीं तो बना रखी हैं, पाकिस्तान के जो गटिया और गंद प्रदर्शन धरना शुरू करते हैं, लेकिन हमारी सरकार जरूर इस पर कुछ कारवाई करने की तयारी में हैं, और जल्द शायद आने वाले कुछ समय बाद, आप चाहें उसे पॉलिटिकल रंग कहते रहें, पर मैं आपकी बात नहीं मानूँगी इस विशे में, हो सकता है कि जल्द पीओ के, क्योंकि वह हमारा ही तो हिस्ता है, पाकिस्तान अक्यूपाइड कश्मीर, पाकिस्तान ने अक्यूपाइड कर रखा है, तो हम अगर अपनी चीज़ वापस भी ले लेते हैं लोकसा, तो इसमें हमने किसी से कुछ चीना थोड़ी, हमने अपनी चीज़ व जब जब किसी ने ऐसा कहा है कि यह पॉसिबल नहीं है हमारी सरकार ने वही पॉसिबल करके दिखाया है जब जब किसी ने कहा है कि 370 में जाता हूँ जब कोई वैक्टी कहता है यह नहीं हुआ है तो आप एपल और और अरंज की बात कर रहे हो बिश्रा जी कितना सीरियस मेटर है यह बाइदी वे कि कल को अगर जैसे मुझे याद है मैं उस वकत महाँ पर था जो बंगाल की बात थी ना जी वो बंगाल के लोग उठे थे और बंगाल के लोगों ने अथिहार उठाये थे और दो करोड से ज्यादा आजमी हिंदोस्तान में आ गए थे जिसमें से एक करोड के आजमें अथिहार थे जी दिये गए उनको त्यारी बकायदा की और वो वो लड़े उनको हेल्प मिली आर्मी की तरफ से that was a different situation all together लेकर आ तक पॉसिबल है कि आर्मी जो है वो जाके प्योग को खाली करा सकते हैं देखे अभी आपने एक कीज बोला था कि वाई ओपेक कंट्री हैं पचास बावन मुस्लिम देश है वो इसका विरोध करेंगे मैं आपको बोलता हूं कि बहुत सारे मुस्लिम देशों ने 370 इन सब के खिलाब बोला था लेकिन उनको ठंडा कर दिया गया साथी एरब की बात करें तो उनको समझ में आ गया है कि हमें दुगई बनना पड़ेगा और ये उनकी जरूरत है कि इंडिया में वो इन्वेस्ट कर रहे हैं कुछ बहुत फेवरेबल कॉइंट उनके लिए है अगर वो डाइवर्सी फाई नहीं करेंगे तो दाने-दाने को मोहताज हो जाएंगे वहां पर टैक्सेशन वगरा शुरू हो गई है जो फ्री के रिबेट मिलते थे मुफ्त में रोटिया मिलती थी गवर्मेंट ने बहु है बचाने की पोशिश करता है इसका एक एग्जामपल है मैं आपको बताऊंगा अभी देखिए कुछ बात हुई थी पाकिस्तान में ही जो है FATF से बाहर आने के लिए कहां-कहां उसने नहीं रगड़ा कि भईया हमको बेल आउट कर दो हमको डोनेशन दे दो हमको भीग द होती है जिनके थू जो है आदमी को किसी ने किसी तरीके से जो जो चीज हम चाहते हैं पीसफुल तरीके से वो होनी चाहिए तो यह मुझे कोई अगर देखे सिच्वेशन तो एकदम बदल सकती है आज की डेट में गल्फ की साओधी अरब की अमेरिका वगरा से अच्छे त का है तो साओधी अरब वगरा या बहुत सारे ऐसे देश हैं वो नहीं बोलेंगे हाँ प्यो के वगरा पाकिस्तान और इंडिया का जो डिवीजन हुआ है उसमें इंट्रेस्टाप के अंग्रेजों का और अमेरिका का ज्यादा है चाइना वगरा इन चीजों को इनकाउंट फ्यूचर को देखते हुए तो अगर पूरी दुनिया एक तरीके से हो गई तो आप बड़े आराम से ले सकते हैं उसमें कोई दिक्कत में हो सकता है पाकिस्तान खुद ही अपने आपको बाई 1971 में है जब बंगलादेस अलग हुआ था तो पाकिस्तान के हुक्मरानों ने क् अपने आप बलूचिस्तान को जाने दो हमें आराम से हम पंजाबी लोग है पंजाब तक लिंटेड रहेंगे हमें आराम से रहने दो ऐसे यह पी ओके के लिए भी अपने आप ही छोड़ देंगे डाक साप्रेशर पढ़ना शूब ने रस्तियों के जोड़ में जोड़े ज चैनल यह जब गवारत की तरह आएंगे सब भारत के साथ सब श्रीशता बनाना चाहते हैं पाकिस्तान के साथ वैसे भी कोई इस तरह नहीं चाहता चाहे अपनी मजबूरियों में किसी ने खोड़ जोड़ कर रखा हो पर जब दोनों केंट्रीज का नाम आप रखेंगे उनके सामने कि किसको चुन्दा है आपको तो सब भारत के साथ खड़े नजर आएंगे आपको यह हमारे बारत के साथ होगा और उनको सबक मिल गया आधर वक्त तसल चल रही है बीट्विन इमरान खान और बड़े अपने आपको वो होते हैं भवकी यह मार रहा है मैं यह कर दूँगा मैं वो कर दूँगा मैं लाखों लोगों को लेके वहां पर चला जाओंगा मेरी आज से मुवमेंट शुरू हो गई है आर्मी वाले जो हैं य यह खुद गवर्मेंट के साथ मिले हुए हैं यह कौन होते हैं प्रेस कांफरेंस करने वाले लेकिन आर्मी आपको लगता नहीं कि आर्मी वाले वैसे उसको वान कर रहे हैं कि तूँगा मतलो तेरा जो पानी है सिर से अगर उपर जाने वाला तो तू फिर डूप जाएगा आपको क्या लगता है इमरान खान की अगर आप याद करें तो वो भी एक ऐसे ही बड़ा पहली सरकार के खिलाफ डेलिगेशन लेकर निकले थे सड़कों पर की अब यह सरकार बदलनी हैं और उनके साथ मॉलाना भी थे पाकिस्तान के बड़े बड़े तो पाकिस्तान की तो कोई नई बात नहीं है और आर्मी का वहाँ पर क्या रूप है क्या रंग है यह सारा दुनिया जानती है वहाँ पर देश कौन चलाता ये भी सब लोग जानते हैं ये तो मोहरे बैठे रहते हैं जो परदान मंत्री और पूरा वो जो आप उनकी संसाथ देखते हैं वो तो सि खिलाफ कई लोग मैं देखती हूं कि युनाइटिड नेशन में वहाँ पर जाके वो घड़ियाली आंसू बहने लगते तो इमरान खान की बात पर तो मैं ध्यानी नहीं दे रही हूं लेकिन इमरान खान जिस तरीके की चीजे कर रहे वो आर्मी उनका क्या हश्र करने वाली कि आने वाला समय जल्द बता देगा nin कि मैंने बेन जीर बुट्टो के पापा कow वह देखा उनका क्या हुआ बेन जीर बुट्टो को भी हमने देखा और भी बहुत सारे जो भी महां के परदाण मंपरी और सब रहे है किस तरह से उनका क्या-क्या हाल हो तो इमरान कहन को थ जो है वहां की वो पूरी नहीं होने देगी और किस तरह से उनको नेस्ट नाबूद किया जाए परवेज मुशरब भी इसका एक उधारण है यह आने वाला भविश्य बताएगा मिश्रा जी आखिर में टाइम की कमिया आप से यह पूछना चाहता हूँ कि यह जो इमरान खान डिरेक्ट कन्विक्ट कर रहा है आर्मी के साथ सारी दुनिया जानती है कि आर्मी जो है वो रियल रूनलर है पाकिस्तान में तो यह जो डिरेक्ट कन्विक्ट उनके साथ कर रहा ये आर्मी के कहें पर कर रहा है कुछ लोगों के आर्मी क्योंकि ये तो पकी बात है कि आर्मी में कम से कम 50% उसके भी वफदार है तो ये किस वज़े से कर रहा है क्या उसको नदर नहीं आता कि मेरा भेविशे जो है वो खतरनाक हो सकता है आर्मी तो थे ही उनके मुझ खून लगा था अब दूसरा इमरान खान को दीरे से आर्मी ने लौंच किया और आर्मी ने सोचा नहीं था कि ये अमारे लिए चैलेंज बन जायेगा उसको सत्ता मिली तो वो भी एक आदम खूर सेर हो गया एक माद में दो सेर तो रह नहीं सकते यहां आदमी जो है वो सकता है सकता कौन चला है इमरान खान और इतिहास रहा है पाकिस्तान का आप यह देखिए भुट्टो को जो है जब फांसी पे लटकाया गया था तो बेनजीर भुट्टो उनकी बिटिया प्रधान मंत्री हुई लेकिन पूरे प्रधान मंत्री और र भुट्टो देखे इस पोर्ट के कारण जो है इसका एक सॉफ्ट कॉर्णर आल ओवर वर्ड में है ग्लोबल कंडिशन कुछ ऐसी है यह आर्मी अगर इतना बड़ा इसके लेती है कि इमरान खान को क्रैक डाउन करे फांसी पे लटकाए तो तशद्दुत यानि टर्मोयल ज आता है कि वहां की जनता भी ऐसे ही डरी हुई और डर्पोख है जो इतने डिंगे मारती है कि हम यह कर देंगे वो कर देंगे हम बहादूर है एक नेता को फांसी पर चड़ा दिया गया प्रदान मंत्री को और पब्लिक ने कुछ नहीं किया सब्शांत हो के बैठ गए और आ कहीं ने कहीं से उसको शह मिली हुई है और अगर डाइरेट कंफ्रोंटेशन अपकी बार आर्मी इतना ज्यादा आपने आपको वहां पर करे अब ग्लोबल कंडिशन कुछ और है डाक साब बदल गया है चाइना जैसी ताकत आप यह देखो ताइवान में कुछ नहीं कर पा रहा है एक सैनिक नहीं बेच पा रहा है तो अगर पाकिस्तान करेगी जब कि पाकिस्तान की अंदर की मिलेटरी की हालत खराब है एकोनौमी की हालत खराब है इंटरनेशनल लेवेल पे सेंक्शन्स वगरा लगने शुरू होंगे ड़क साब और यह आर्मी जब तक उसको भी पाकिस्तान को कुछ भी करना हो उसकी इंदाद रोग दी जाए उसकी भीक रोग दी जाए सेना अपने आप सरेंडर कर देगी मैं आपको बदा दू पाकिस्तान की सेना के पास कोई ताकत नहीं है इवन नुक्लियर आर्सेनल को छोडने के लिए भी अगर डीजल और पेट् डूदे कंडिशन में कि वो किसी भी नेता को फांसी पे चड़ाए जेल बंद कर सकती है यह सब पर सकती है दोचार जापड फिर से लगा सकती है जैसे उस बार लगाया बंद कमरे में लेकिन इतना बड़ा कदम नहीं करेगी कि जया पर फांसी पर चड़ादे और कुछ कर है, आखिर में आप क्या कहना चाहिए? मैं तो दिवाली की शुब कामना है, आपको देना भूल गई और आपके सारे वीवर्स को, तो सब को दिवाली की ढेर सारी शुब कामना है, बिलेटेड और आप सब सुखी रहे, प्रणाद के लिए भी सब लोग प्रे करें कि हमारा भारत भी फले फूले और प्रेम प्यार की यहां पर जो सौहाद की गंगा बहती रहें और इम्रांग खान जो जो गदे गोडे बेच कर अपना काराले का टेलेफोन का बिल तक नहीं भर पाते हैं आप उनसे आशा करते हैं कि वो नुक्लियर बंपोडेने की वकात रहते हैं नुक्लियर बंपोडने की दूर की वकात हैं उनकी इतनी भी हिमत नहीं है पहले वो अपनी डाल-रोटी चला लें वही काफी है तो पाकिस्तान को आप इतना ताकत वर्मत देखने की कोशिश करिये, भारत जब चाहेगा, अगर आप हमारी आर्मी की बात करते हैं, हमारी आर्मी तो इतनी दमदार है, एक घुड़की भी दे दी आप पाकिस्तान को, और फिर आप कहेंगे कि पॉलिटिकल बात कर रही है, मै पॉलिटिकल बात नहीं कर रही हूं, मैं अपने देश के वीरों पर नास करके बोल रही हूं गया है, कि भारत का एक जो हमारा आर्मी का, आर्मी वालों को छोड़ी देश की जनता भी अगर आप कहेंगे ना कि पाकिस्तान पर अपना करना है, तो तयार मिलेगी आपको, तो कि इसी पर एक दिन चर्चा करेंगे, कि शबनम जी बहुत मुबारक हो, आपका पी ओके भी आपके पास वापस आगया है, और पाकिस्तान शायद पूरा का पूरा कहीं हम भारत मेरा मिला ले, शायद हो सकता है भाविशे में आप इसके लिए हमें बढ़ाई देए, खर कर आपदें के दी लिए यह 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 बहुत ही मतल डिफेरेंट भियू है कि हम उसको जो हैं चैप्चिर कर लेंगे यह संब लेंगे वो कंट्री है और उस कंटी के साथ कम से कम बहुत लोग खड़े हैं, कंटीज खड़ी हैं उनके साथ, लेकिन उनकी अपनी जो हाला थाई तरफ पारिट पारिट इपने इपने आप परिजा खाँ अपना साथवा वेड़ा वेजा था और लंडन ने भी अपनी पंडुपिया भेजी थी ने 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 वो दूसरा देश को मिश्णा साथ पाकिस्तान की अगर चार वारें गिरें तो चार वारें उन्होंने बुरी तरह हा रही हैं, ये इसमें कोई शक नहीं है लेकिन उस कंट्री को कैप्चर करना, अपना हीसा बनाना, ये एक बहुत ही मतलुब हवाई के हाला, ये ये नहीं हो पाएगा, हम वो करके दिखाते हैं, ये है भारत, ठीक है, नहीं होतरा होना है, चाहिए आपकी अच्छी बात है, आप्रिशेट आट, लेकिन सम्टाइम् प्रेक्टिकल ठीकल ठीक होती है, वो ज्यादा बैटर होती है, मिश्रा जी आखर में, अच्छी बोलूँगा कि अभी डिवेट तो हो गई है, दिवाली थी, दिवाली के ही दिन सिख्छों का प्रकास पर होता है, मैंने देखा था वीडियो, अमरिश सर में बहुत अच्छ कि गुरुपर्व की, प्रकास उत्सों की, भाईया दूज की और छट की जो मंडे तक चलेगा, मंडे टूज के तक, मैं तो यह बोलूँगा, फेस्टिवल को एंजोय करिये आप सब लोग, और फिर कभी मुलाकात होगी, तरकों के साथ किसी और इंपोर्टेंट टॉपिक धन्यवाद, I wish you all the best, and you have a wonderful, wonderful time, and good night to both of you, क्योंकि आपके तो वहाँ राज शुरू हो गई है, thanks a lot, जितने भी हमारे वियूर्स हैं, उनको मैं यह पता देना चाहता हूं, और रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज आप जब यह प्रोग्रम देखते हैं, तो इसको लाइक किय करें, इसको शेर किया करें, और शेर करने के बाद, अपने दोस्तों में तरों को भी जरूर कहें, कि वो भी आगे इसको लाइक करें, और शेर करें, मैं कई बार आपको यह रिक्वेस्ट कर चुका हूं कि वी, I personally feel, कि by the end of this year, we should have at least one million viewers, और वो तब हो सकते हैं, जब आप इसमें हमारा साथ देंगे, यह आपका प्रोग्राम है, यह हमारा प्रोग्राम नहीं हम आपके लिए जो हैं, डिफरेंट डिफरेंट गैस्टों को रिक्वेस्ट करते हैं, आपके लिए हम प्रोग्राम लेके आते हैं, तो प्लीश मेक इट शूर कि आप इसको जितना भी स साथ दे सकते हैं वो यही है पैसे का साथ तो आज कल आपका बहुत कम है हमारे पास क्योंकि हमने जब भी रिक्वेस्ट करते हैं पेपर डॉट मी टैग टीवी इंटरनेशनल या पेट्रियोन के दुरू या जो हमारा वेब साइट का पेज है वहां पर बटन दबा कर वो तो doant to Azerbaijan कर सकते हैं उपरिय को आप इसको शेर कर सकते हैं और अपने दोस्तों मेंतनों को रक्वेस्ट कर सकते हैं वो भी इसको शेर कर हैं ह। ए्लाइक टैनेश्ट región, दॉट तैंक यॽ पर दूच मैं